इस वीडियो में हम PetalsKaksha5 का पाठ 7 पीपल हू हेल्प अस, वो लोग जो हमारी सहायता करते हैं, इस नाम से ये पाठ है। तो पाठ 7 को पहले तो हम अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे, इसके बाद हम इसी पाठ के अभ्यास प्रश्नों को देखेंगे। तो सबसे पहले तो देखते हैं हम इस पाठ को। Rihana owns a shop. Rihana owns a shop. She sells food items and small household goods. She is a grocer. तो जो रिहाना है इसकी हिंदी क्या होगी? रिहाना की एक दुकान है, वह खाने पीने का सामान और छोटा घरेलू सामान बेचती है। वह एक किराने वाली है। कि ग्रोसर मतलब किराने वाली, जो किराने का सामान बेचता है वो किराने वाली। तो वो क्या है, रिहाना एक ग्रोसर है, मतलब किराने का सामान बेचने वाली है। आगे देखते हैं, अब इसमें नेक्स्ट जो पैराग्राफ दिया है वो है Pankaj fits water pipes, taps ETC. He also repairs them. He is a plumber. Pankaj पानी के पाइप, नल आदि फिट करता है, मतलब उनको लगाता है। वह उनकी मरम्मत भी करता है। ही ऑल्सो रिपेयर्स देम मतलब वह उनकी मरम्मत भी करता है। आगे ही इज़ अ प्लम्बर, वह एक प्लम्बर है। अब देखते हैं हम अपने नेक्स्ट पैराग्राफ को। Anand, Anand owns a bakery. Anand owns a bakery, यहाँ फुल स्टॉप आएगा। Anand owns a bakery, Anand एक बेकरी के मालिक हैं, मतलब उनकी एक बेकरी की दुकान है। He bakes biscuits, bread and cake and cakes ETC. वो क्या-क्या बनाते हैं? वो बिस्कुट, ब्रेड, ब्रेड आप रोटी, रोटी तो नहीं, ब्रेड जो आपने खाई होगी, ब्रेड आती है पैकेट में, वो ब्रेड और केक आदि बनाते हैं। वो इन चीज़ों को बनाते हैं। ही इज़ अ बेकर, वह एक बेकर हैं, वह एक बेकर हैं। अब हम देखते हैं आगे इस पैराग्राफ को। Trisha works in an office. Trisha एक ऑफिस में काम करती है। She types letters and documents. वह पत्र और दस्तावेज टाइप करती है। She works on a computer. वह एक कंप्यूटर पर काम करती है। She is a computer operator. वह एक कंप्यूटर ऑपरेटर है। तो इस तरह से आप इसकी हिंदी देखेंगे। अब हम देखते हैं इसको। नेक्स्ट हमारा पैराग्राफ है Chetan. Chetan writes books. Chetan किताबें लिखते हैं। He writes stories, essays, novels ETC. वह कहानियाँ, स्टोरीज मतलब कहानियाँ, निबंध, उपन्यास आदि लिखते हैं। क्या-क्या? कहानियाँ, निबंध, उपन्यास आदि लिखते हैं। He is an author, वह एक लेखक हैं, वह एक लेखक हैं। अब हम देखते हैं अपने नेक्स्ट पैराग्राफ को। Shivani wears a black coat. Shivani एक काला कोट पहनती है। She goes to the court, वह अदालत में जाती है। She pleads cases there, वह वहाँ मामलों की पैरवी करती है। केसेस मतलब मामले, जो अदालत में मामले आते हैं उनकी पैरवी करती है। कौन करती है? Shivani. She is a lawyer, वह एक वकील है। अब हम देखते हैं अपने अगले पैराग्राफ को। Jordan sails boats and ships, Jordan नावों और जहाज़ों को चलाता है। He is a member of a crew, वह एक जहाज़ दल का सदस्य है। क्रू मतलब जहाज़ दल, वह एक जहाज़ दल का सदस्य है। He is a sailor, वह एक नाविक है। अब हम देखते हैं अपने नेक्स्ट पैराग्राफ को। Gurpreet drives a train, Gurpreet train चलाता है। He takes passengers and goods to different places by his train. वह पैसेंजर्स मतलब यात्रियों को और सामान को विभिन्न स्थानों पर ले जाता है। बाय his train, अपनी ट्रेन से विभिन्न स्थानों पर ले जाता है। He is a loco pilot, वह एक लोको पायलट है। जो ट्रेन चलाता है उसको क्या कहते हैं? लोको पायलट कहते हैं, जो ट्रेन चलाता है। और जो नाव जहाज़ों को चलाता है उनको क्या कहते हैं? सेलर। सेलर मतलब नाविक। और जो वकील होता है, जो अदालत में मामलों की पैरवी करता है, उसको लायर कहते हैं, यानी वकील कहते हैं। और जो कहानियाँ, निबंध, उपन्यास ये सब लिखता है उसको हम लेखक कहते हैं, यानी ऑथर। और जो कंप्यूटर ऑपरेटर होते हैं वो कंप्यूटर पर कार्य करते हैं। और जो बेकरी का सामान बनाते हैं, बेचते हैं, उनको बेकर कहते हैं। और जो हमारे नल, पाइप, टंकी इत्यादि उनको फिट करता है, उनकी मरम्मत करता है, उसको प्लम्बर कहते हैं। और जो किराने का सामान बेचता है या बेचती है उसको ग्रोसर कहते हैं। अब देखते हैं हम अपने इस पार्ट के अभ्यास प्रश्नों को। कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चंस हैं ये। पहला क्वेश्चन है हमारा, who is Rehana and what does she do. Rehana कौन है और वह क्या करती है? इस क्वेश्चन के आंसर में आप लिखेंगे Rehana is a grocer. Rehana एक ग्रोसर है, मतलब किराने का सामान बेचने वाली है। She sales food items, वो खाने की चीज़ें बेचती है। And small household goods, और घर का जो छोटा सामान होता है उसको बेचती है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what does a plumber do. जो प्लम्बर होता है वो क्या करता है? इस क्वेश्चन के आंसर में आप लिखेंगे, a plumber fits and repairs water pipes and taps. वो पानी की टंकियों को और पाइपों को फिट करता है और उनकी मरम्मत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what do we call a person who sails boats and ships. जो व्यक्ति नावों को और जहाज़ों को चलाता है उसे हम क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन के आंसर में आप लिखेंगे, we call him a sailor. हम उसे एक नाविक कहते हैं। Who sails boats and ships, जो नावों को और जहाज़ों को चलाता है। अब देखते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को, where does a lawyer pleads cases. वकील केसों की यानी मामलों की पैरवी कहाँ पर करता है? तो इन द कोर्ट, वो अदालत में। In the court a lawyer pleads cases, वो केसों की पैरवी अदालत में करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what does a computer operator do. इस क्वेश्चन के आंसर में आप क्या लिखेंगे? A computer operator types a letters and document in office. आप यहाँ पर क्या करेंगे, ए हटाएंगे, बस ए हटाना है। A computer operator types letters and documents, S लगा देंगे यहाँ पर, डॉक्यूमेंट्स इसको प्लूरल बनाएंगे, इन ऑफिस। आप इसको बस इतना ठीक कर लेंगे, ए हटेगा इसमें से। देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को, what is the job of a loco pilot. एक लोको पायलट की क्या जॉब होती है, क्या नौकरी उसकी होती है, उसका क्या कार्य होता है? तो आंसर में आप बताएंगे, a loco pilot drives a train. Loco pilot train चलाता है, रेलगाड़ी को चलाता है। ही टेक्स पैसेंजर्स, वो पैसेंजर्स को ले जाता है, पैसेंजर्स एंड गुड्स और सामान को, to different places by his train. वो अपनी ट्रेन के माध्यम से यात्रियों को और सामान को विभिन्न स्थानों पर ले जाता है। तो इस तरह से ये हमारा सातवां पाठ है PetalsKaksha 5 की जो पाठ्य पुस्तक है उसका सातवां पाठ पीपल हु हेल्प अस। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।